Hello guys, welcome to Pragati classes. आज की ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स को देखना बेहद ज़रूरी है जो क्लास 10 का बोर्ड एग्ज़ाम 2021 में देंगे। सबसे पहले तो आपके लिए एक एडवांटेज है, अच्छी बात यह है कि आपके बोर्ड एग्ज़ाम का pattern as it is last year की तरह रहने वाला है। तो इसका मतलब है कि आपको प्रिपरेशन भी क्या उसी के अकॉर्डिंग ही करनी होगी, जिसके लिए आपको पता होना चाहिए कि लास्ट ईयर का पेपर कहाँ से बना था, किस टाइप का क्वेश्चन आया था। तो आपको बता दें कि पूरा पेपर एनसीईआरटी बेस्ड था, बट क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल नेचर के पूछे गए थे और कहें तो स्टूडेंट की थिंकिंग लेवल, उनकी इंटेलिजेंसी को चेक करने के लिए क्वेश्चन बनाया गया था, जिसमें कई सारे स्टूडेंट्स को काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी। उन्हें क्वेश्चन समझ में ही नहीं आया, जबकि उन्हें बाद में रियलाइज़ हुआ कि ये क्वेश्चन तो बहुत ही आसान था। तो क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी बेस्ड था, लेकिन स्टूडेंट को सोचना पड़ रहा था। और ऐसा हुआ क्यों? क्योंकि कईयों ने उस टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस ही नहीं की थी। पर आपको ये गलती नहीं करनी है। स्पेशली बात करें साइंस के लिए तो ऑफ कोर्स सबसे पहले आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, उसके बाद नेक्स्ट आपको क्वेश्चन करने हैं एग्जाम्पलर के, क्योंकि न्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग जब तक आप हर चैप्टर के एग्जाम्पलर क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर लेते हैं तब तक आपकी प्रिपरेशन अधूरी है। और इसी को ध्यान में रखते हुए 2020-21 के सेशन के स्टूडेंट्स के लिए एजुकार्ट की एनसीईआरटी एग्जाम्पलर प्रॉब्लम सॉल्यूशन की बुक आई है मार्केट में, जिसके अंदर आपको क्वेश्चन के आंसर के साथ उसका एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा। इंडिया के टॉप सीबीएसई एक्सपर्ट ने मिलकर इस बुक के सॉल्यूशन पर काम किया है। इसका मतलब है कि आपको हर टाइप के क्वेश्चन को एनसीईआरटी की लैंग्वेज में बेसिक मेंशन करा के डायग्राम, इक्वेशन, टेबल के थ्रू एक्सप्लेन किया गया है, जिससे कि आपके डाउट क्लियर हो सके। इसके अलावा इस बुक में सीबीएसई ने जो दीक्षा प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था I think फरवरी में, जिसमें उन्होंने चैप्टर वाइज क्वेश्चन दिए थे प्रैक्टिस के लिए, तो इस बुक में उस दीक्षा प्लेटफॉर्म के जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसको भी सॉल्व कराया गया है, जिससे आपकी काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी मेरी समझ से, क्योंकि आपको अपनी तरफ से कुछ भी नहीं छोड़ना है। एग्ज़ाम के लिए आपको अच्छी प्रिपरेशन कर ली है, इसलिए आपको जो है हर चैप्टर जैसे ही आप कर रहे हो उसके बाद तुरंत ही उस आपको वेट नहीं करना है कि हम एग्जाम्पलर बाद में करेंगे। जैसे आपने चैप्टर किया तुरंत आप एग्जाम्पलर कीजिए। और एजुकार्ट का जो एग्जाम्पलर है वो आप खरीद सकते हैं ऑनलाइन, इसको आप मैं आपको लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में। एक खास बात जो कि आपको इस बुक में देखने को मिलेगी वो ये है कि पिछले 10 साल में जो भी क्वेश्चन एग्जाम्पलर से पूछे हैं सीबीएसई ने, वे सभी इसमें मार्क किए गए हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है।
ओवरऑल अगर आप इस बुक से एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के सॉल्यूशन समझते हैं तो आपको एक बड़ा एडवांटेज मिलेगा, ख़ास तौर पे अभी जबकि क्लासेस नहीं हो रही है और आप अपने टीचर से नहीं पूछ पाते हैं क्वेश्चन। और आप में से कई स्टूडेंट के मैंने कमेंट भी देखे हैं कि स्टूडेंट बोलते रहते हैं कि मैम ऑनलाइन क्लासेस तो हो रही हैं बट कुछ समझ में नहीं आता है, टीचर सिर्फ होमवर्क देकर चले जाते हैं। तो ऐसे में आपके पास टाइम है अब ये कि आप अपनी खुद से प्रिपरेशन करो। और क्योंकि लास्ट ईयर को ध्यान में रखते हुए अब जो क्वेश्चन का पैटर्न होता है वो स्टूडेंट को थिंकिंग लेवल वो किस तरीके से एनालाइज करते हैं, इस चीज़ को पे बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं। कोई भी क्वेश्चन इतना टफ नहीं होता, सिर्फ दिमाग लगाने का होता है, जिसके लिए आपको एग्जाम्पलर के क्वेश्चन करने बहुत ज़रूरी हैं। तो इस बुक की बाय लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप मंगवा सकते हो आसानी से, एक दो दिन में आपको जो है ये बुक मिल जाएगी। अमेज़न पे इसका जो प्राइस है वो 229 करके दिखा रहा है। बाकी तो आप घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और अपने स्टडी को कैरी ऑन रखिए, उसमें आपको कोई ढील नहीं देनी है क्योंकि आपका एग्ज़ाम होगा ही। और हाँ, वीडियो को लाइक भी कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए वीडियो को जितना हो सके। और चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके आप भी जुड़ जाइए Pragati Classes से, जहां आपको मिलते हैं स्टडी मटेरियल प्लस कोई भी सीबीएसई न्यूज़ एंड अपडेट आते हैं तो वो सारी जानकारी आपको यहाँ मिलती है।